हेलो एवरीवन, आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं Bharwa Karela Recipe. जी हाँ, एक बार ही मसालेदार भरवा करेला खाएँगे ना तो हमेशा ऐसे ही बनाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने करेले को अच्छे से वॉश करके ले लिया है। अब हम सबसे पहले इनको छीलेंगे। छीलने से क्या होगा कि इसका कड़वापन थोड़ा कम हो जाएगा, क्योंकि करेले बहुत कड़वे होते हैं और इसमें कई सारी मैं टिप्स आपको ऐसी बताऊँगी जिससे इसका कड़वापन एकदम ख़त्म हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इसको छील लेंगे। छिलका बहुत मोटा भी नहीं उतारना है और पतला भी नहीं उतारना है। और ये छिलका हमें फेंकना नहीं है, इसको हम एक जगह कलेक्ट करेंगे। ये करेले की फिलिंग में काम आएगा। ये देखिए, ऐसे छिलकों को एक जगह इकट्ठा कर लेना है और सभी करेलों को ऐसे ही छील लेना है। ये देखिए, मेरे करेले छिल गए हैं। अब हम करेले में देखिए ऐसे कट लगाएँगे और साथ ही इसको चेक भी करेंगे कि अंदर से करेला ख़राब तो नहीं है, क्योंकि हमें इसके अंदर मसाला भरना है इसलिए हम ये कट लगा रहे हैं और साथ साथ चेक भी करते हैं। इस तरह से सभी करेलों में कट लगा लेंगे। अब इनमें कट लगाने के बाद हम लगाएँगे नमक, जिससे इसका कड़वापन बिल्कुल निकल जाएगा। खूब अच्छा ज़्यादा सा नमक हल्का सा हाथ को प्रेस करते हुए अंदर और बाहर अच्छे से लगा देंगे। इससे क्या होगा ना कि जो नमक का पानी इसमें से निकलेगा उसके साथ साथ करेले का कड़वापन पूरा निकल जाएगा। इस तरह से हम सभी करेलों में लगा लेंगे और साथ ही इसके छिलकों में भी खूब सारा सा नमक लगाकर उसको भी रख देंगे। बाकी बचे हुए करेलों में भी मैं नमक लगा लेती हूँ। अब सब में नमक लगाने के बाद हम एक बॉल लेंगे और करेलों की जो ये प्लेट है ना, ऐसे टेढ़ी करके इसके ऊपर रखेंगे। करेले और ये जो छिलका है नमक लगा हुआ, सबको एक साइड में कर देंगे और प्लेट को इस बॉल के ऊपर ऐसे अरेंज करेंगे कि ताकि जो इसका कड़वा नमक का पानी आए वो सब नीचे इकट्ठा होता रहे यहाँ पर। जब तक इसमें से पानी निकल रहा है कड़वा, तब तक हम अपनी फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। मैंने ये एक बॉल कच्चा आम लिया है। मैंने एक बॉल इसलिए लिया है क्योंकि खट्टा मीठा आम है, बिल्कुल खट्टा नहीं है और ये ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते। एक बॉल मैंने कटा हुआ, बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। इसमें चार पांच लहसुन की कलियां भी मैंने बारीक काट के डाली हैं। इस करेले को हमें लगभग टोटल बीस पच्चीस मिनट ऐसे रखना है। बीच में हम अपनी फिलिंग की तैयारी करेंगे। एक पैन में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल लेकर उसमें हींग और जीरा डाल लिया है और अब इसमें प्याज डालकर उसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे।
जब तक हमारा प्याज बीच में फ्राई होता रहेगा तो हम साइड में अपना करेला देख लेते हैं, क्योंकि उसको 20-25 मिनट रखे हुए हो चुके हैं। इसको अब हमें वॉश करना होगा। अब हम एक बड़ा बॉल लेंगे, उसमें सारे करेले डालेंगे और इसको खूब सारे पानी में अच्छे से वॉश कर लेंगे। अंदर से बाहर से अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा नमक लगा हुआ है। ऐसे तीन चार पानी से वॉश करने के बाद लास्ट पानी ये देखिए बिल्कुल क्लियर है। लास्ट पानी के बाद ऐसे इसको निचोड़ निचोड़ के सब करेलों को अलग से रख लेंगे। इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहने देना है, हाथ से कस के निचोड़ देना है। और एक बॉल में साफ पानी लेके उसमें ये सारा छिलका भी डाल देंगे। इस छिलके को भी अच्छे से हाथ से रगड़ देना है, ताकि इसमें सब जो ग्रीन ग्रीन पानी निकलेगा ना, ये पूरा करेले का कड़वापन सब निकल जाएगा इसके साथ, और एक्स्ट्रा नमक भी। अब हम एक बॉल के ऊपर छलनी रखेंगे और इसमें इसको डाल देंगे। ये देखिए हमारे छिलके ऊपर आ गए हैं। अब इस पानी को हम फेंक देंगे और छिलके को टैप के नीचे खुले पानी में खूब अच्छे से वॉश कर देंगे और निचोड़ कर रख लेंगे। प्याज हमारा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच हल्दी, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, मिर्च पाउडर, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर थोड़ा ज़्यादा डाला है क्योंकि इसमें मसाला खूब ज़्यादा सा होता है तभी अच्छा लगता है। इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अब जो हमने छिलके निचोड़ के रखे थे अच्छे से करेले के, वो भी इसी में डाल लेंगे। उनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसी में। अब हम डालेंगे इसमें कच्चा आम। कच्चा आम वैसे ऑप्शनल है, आप कच्चा आम अगर नहीं डाल रहे हैं तो आप उसकी जगह अमचूर डाल सकते हैं, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है क्योंकि ये खट्टा मीठा आम है इसलिए। और ये करेले का जो कड़वापन है ना, वो तो बिल्कुल ख़त्म हो ही जाता है, और उसका जो ये टेस्ट आता है ना, बड़ा खट्टा मीठा तीखा, बड़ा अच्छा सा आता है। इसमें हम साथ ही डालेंगे वन फोर चम्मच शुगर पाउडर। ये जो शुगर पाउडर है ना, इस मसाले के पूरे फ्लेवर्स को, टेस्ट को सब बहुत अच्छे से बैलेंस करेगा। ये मसाला हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इस मसाले को हम हल्का ठंडा होने देंगे और फिर एक एक करेला लेके उसमें मसाले को अच्छे से दबाते हुए खूब अच्छे से फिल कर देंगे। दबाकर मैं इसलिए बोल रही हूँ ताकि जितना ज़्यादा से ज़्यादा इसमें मसाला आ सके ना, उतना ज़्यादा मसाला भर देना है। उसको थोड़ा सा बंद करके देख लेना फिर, ताकि बंद भी हो जाए और खूब अच्छे से इसमें ज़्यादा सा मसाला भी आ जाए, क्योंकि जितना ज़्यादा मसाला होगा उतना ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। और हाँ, मैं इसमें बताना भूल गई, सॉरी। एक्चुअली मैं गैस के ऊपर इसमें गर्म मसाला डालना भूल गई थी, मैंने नीचे उतारने के बाद इसमें गर्म मसाला भी डाला है। इस तरह से हम सारे करेलों को भर लेंगे और जो बाकी बचा हुआ मसाला है इसको साइड में रख लेंगे।
ये मैंने मसाला थोड़ा ज़्यादा ही बनाया है, क्योंकि हमारे यहाँ करेलों के साथ साथ मसाला भी बहुत पसंद करते हैं साइड में लेना। और आप चाहें तो उसके स्टफ़ पराठे बनाएँगे तो बहुत टेस्टी लगेंगे। अब हम पैन में दो चम्मच ऑयल लेंगे। दो बड़े चम्मच ऑयल मैंने यहाँ लिया है क्योंकि करेले ज़्यादा हैं। और करेलों को ऐसे धागे से बांधते हुए मैंने धागा अच्छे से इनके ऊपर बाँध दिया है और सारे करेले इसमें रखकर इसको पाँच से सात मिनट के लिए सिम गैस पर ढककर रख देंगे। ये देखिए, सात मिनट बाद करेले कुछ ऐसे दिख रहे हैं। अब इनको पलट देंगे। एक्चुअली मोबाइल एकदम गैस के ऊपर आ रहा है तो और हीट बहुत ज़्यादा है तो मैं अभी यहाँ से इसको हटा दे रही हूँ मोबाइल को और दूसरे स्टिक की हेल्प से इसको सबको पलट देती हूँ करेलों को। ये देखिए, मैंने करेले पलट दिए हैं। अब इसको तीन से चार मिनट तक ऐसे ही ढक के रखेंगे सिम गैस पर। ये देखिए, चार मिनट बाद करेले ऐसे हो रहे हैं, क्योंकि नीचे हमारा मसाले वाला साइड है तो इसलिए वो जल्दी सिक जाता है। ये देखिए, मसाला हमारा अच्छे से सिक चुका है। अब हम इन करेलों को फिर से पलट देंगे और ये लगभग पाँच से सात मिनट सिम गैस पर फिर ढक कर रख देंगे। बड़ा अच्छा सा कलर आ रहा है ना? ये लीजिए, अब हो गए हैं हमारे भरवा करेले तैयार। अब जो ये बचा हुआ मसाला है ना, ये भी हम इसके ऊपर डाल देंगे। गैस फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसके ऊपर लिड लगाकर इसको थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे क्या होगा, इसमें मसाले में भी करेले का अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। I hope so आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching.